नमस्कार, study iq प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। टॉपिक के इन डेप्थ प्रोग्राम में आज हम बातचीत करेंगे भारतीय नौसेना के द्वारा किए गए एक बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षण के संदर्भ में। वह परीक्षण किससे जुड़ा हुआ है? वह परीक्षण जुड़ा हुआ है नेवल एंटी शिप मिसाइल से जुड़ा हुआ यह परीक्षण है और इस लिहाज से यह खबर अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। क्यों महत्वपूर्ण हो जाती है? क्योंकि भारत ने या फिर कहें कि भारतीय नौसेना ने पहली बार ऐसा कुछ परीक्षण किया है और इस लिहाज से इस पर चर्चा करना वाजिब हो जाता है। आइए इस पर हम एक एक कर समझने की कोशिश करते हैं इसमें क्या कुछ बातें कही गई हैं। पहली महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह समझिए कि यह जो परीक्षण है ये इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज से परीक्षण किया गया है और ओडिशा के बालासोर नामक स्थान से इसे टेस्ट फायर किया गया है और इस लिहाज से यहाँ पर इस स्थान का नाम आपको ध्यान में रखना चाहिए कि कहाँ पर से इसका परीक्षण किया गया है। कई बार परीक्षा में इस तरीके से सवाल बन जाते हैं कि अमुक परीक्षण कहाँ से किया गया है या फिर यह जो इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है ये है कहाँ पर, ओडिशा में है या फिर आंध्र प्रदेश में है, कहाँ पर है। तो इस लिहाज से भी यहाँ पर ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। आगे यदि हम बातचीत करें तो इस हेलीकॉप्टर के माध्यम से इसका परीक्षण किया गया है और यही है वो missile N A S M S R missile है। और इस हेलीकॉप्टर के नाम के बारे में यदि मैं आपको बताऊं तो इसका नाम है Seaking 42B, है ना। इसका नाम क्या है? इसका नाम है Seaking 42B। इस हेलीकॉप्टर के माध्यम से ही इस मिसाइल का परीक्षण किया गया है, NASM-SR। आगे बातचीत करें तो यहाँ पर खबर के हिसाब से मैंने आपको बता ही दिया कि NASM-SR missile को लॉन्च किया गया है और विशेष बात यहाँ पर यह निकल कर सामने आती है कि first indigenous air launched anti ship missile system ये है। ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर यह हो जाती है कि ये first indigenous air launched anti ship missile system है, यानी कि इससे पहले ऐसी कोई भी परीक्षण, ऐसा कोई भी परीक्षण नहीं किया जा सका है और पहली बार इस तरीके से हवा के माध्यम से एयर में रहते हुए और लॉन्चिंग की गई है। क्यों? क्योंकि हेलीकॉप्टर के माध्यम से लॉन्चिंग की गई है और ये लॉन्चिंग की गई है किसके द्वारा? तो Indian navy के द्वारा, है ना। तो इन सभी चीज़ों को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना होगा। आगे यदि हम बातचीत करें NASM-SR के विशेष संदर्भ में तो यहाँ पर पहली बात तो ये ध्यान में रखिएगा कि इसे विकसित किसने किया है, तो इसे विकसित किया है डीआरडीओ ने। ध्यान रखिएगा, डीआरडीओ यानी defence research and development organisation के द्वारा इसे विकसित किया गया है। और इस मिसाइल में जो एसआर है वो एसआर किस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, तो शॉर्ट रेंज को इंडिकेट कर रहा है। कहने का मतलब ये है कि इसकी मारक जो दूरी है वो शॉर्ट रेंज की है, कम दूरी की इसकी मारक रेंज है और इस हिसाब से इसे विकसित किया गया है। यहाँ पर ये मैं आपको बता दूं कि इस मिसाइल की एक महत्वपूर्ण विशेषता यही है कि ये कम दूरी में मार्च कर सकता है और साथ ही यह जो है बहुत ही बेहतर तरीके से अपना, अपनी कैपेबिलिटी का इस्तेमाल कर सकता है, यानी कि बहुत ही खतरनाक तरीके से इस यह विध्वंस कर सकता है। इसकी एक बड़ी विशेषता यहाँ पर ये निकल कर सामने आती है। तो ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखने लायक है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात ये है कि इसकी जो वज़न है, इसका वज़न लगभग 380 केजी का है, है ना। ये सब फैक्चुअल चीज़ें हैं, इस पर बहुत अधिक ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि मिसाइल के बारे में यहाँ पर मैं थोड़ा जिक्र कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन परीक्षा में इस तरीके से सवाल नहीं पूछा जाएगा कि ये कितने केजी का है या फिर क्या है। केवल बस फैक्चुअल जानकारी के लिए मैं यहाँ पर डिटेल में चूँकि बताया जा रहा है इसलिए एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ कि 380 केजी इसका वजन है और यह एक सबसोनिक मिसाइल है। ये महत्वपूर्ण है, ये ध्यान में रखना होगा कि यह एक सबसोनिक मिसाइल है, है ना। एक होता है सुपरसोनिक मिसाइल, एक होता है सबसोनिक मिसाइल, एक होता है हाइपरसोनिक मिसाइल। तो जो सबसोनिक मिसाइल है उसके कॉन्टेक्स्ट में यदि मैं आपको मोटे तौर पर बताऊं तो इस मिसाइल की स्पीड साउंड की स्पीड से कम होती है। जो सुपरसोनिक मिसाइल है उसकी स्पीड साउंड की स्पीड से ज़्यादा होती है। तो जो सबसोनिक मिसाइल है, सबसोनिक मिसाइल की स्पीड के हिसाब से इसकी जो गति है वो पॉइंट एट मैक की गति है, है ना। और एक मैक की जो गति होती है वो sound of speed, sorry, speed of sound के रूप में जानी जाती है। वहीं पॉइंट एट मैक करने का मतलब कि साउंड की स्पीड से कम गति इसकी मानी जा सकती है और इस लिहाज से यहाँ पर इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता निकलकर सामने आती है। ये चीज़ें आपको यहाँ पर इस मिसाइल के पार्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में ध्यान रखने लायक हैं। इसके साथ साथ मैं आपको आगे बताऊं कि इस लॉन्च से संबंधित जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, यदि इन पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के कॉन्टेक्स्ट में यदि हम बात करें तो पहला पॉजिटिव एस्पेक्ट निकल कर ये सामने आता है कि ये इंडिजीनियसली डेवलप्ड लॉन्चर का इस्तेमाल इसमें किया गया है। Indigenously developed launcher for helicopter, ये सब कुछ नई तकनीकें इसमें इस इस्तेमाल की गई हैं। इसके साथ साथ और मैं आपको बता दूं कि इसमें मिसाइल गाइडेंस सिस्टम के स्तर पर किस चीज़ का इस्तेमाल किया गया है, तो state of art, state of art navigation, plus better avionics, है ना, इसका इस्तेमाल किया गया है। बहुत ही आराम से इसको समझिएगा। स्टेट ऑफ आर्ट नेविगेशन का मतलब ये हुआ कि आधुनिकतम नेविगेशन व्यवस्था या नेविगेशन प्रणाली का इस्तेमाल इसमें किया गया है कि मिसाइल को कैसे हम नेविगेट कर सकते हैं, जो भी दुश्मन जहाज़ है उसको हम कैसे हिट कर सकते हैं, इसके संदर्भ में यहाँ पर इसका जिक्र किया गया है। और साथ ही बेटर एवियोनिक्स का इस्तेमाल इसमें किया गया है। एवियोनिक्स का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का इस्तेमाल यदि हम एविएशन में करते हैं तब उसे एवियोनिक्स के तौर पर जाना जाता है। एविएशन यानी कि एयरक्राफ्ट वगैरह में यदि हम इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का इस्तेमाल करते हैं तो उससे क्या कहा जाता है, उसे एवियोनिक्स के तौर पर जाना जाता है। और यहाँ पर बेटर एवियोनिक्स का इस्तेमाल यानी कि बेहतर ऐसे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का इस्तेमाल इस मिसाइल में किया गया है। तो यहाँ पर ये दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो कि यहाँ पर आपको समझने लायक हैं। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मिसाइल है, ये मिसाइल जो भी छोटे जहाज़ हो सकते हैं या फिर जो भी पेट्रोल बोट होते हैं जो कि समुद्र में गश्ती लगाते हैं सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से अपने अपने स्तर पर, तो उन्हें ये आसानी से हिट कर सकते हैं, उन्हें ये आसानी से टारगेट कर सकते हैं ये मिसाइल। इसकी इस तरीके से एक महत्वपूर्ण विशेषता यहाँ पर निकल कर सामने आती है। यदि हम और बातचीत करें कि भारत के द्वारा या फिर भारतीय नौसेना के द्वारा समुद्री सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए जा रहे हैं, तो उनमें एक पहला ये है कि हाल ही में anti ship version of BrahMos missile की भी टेस्ट फायरिंग की गई है। एक बड़ी उपलब्धि इस रूप में हासिल की गई है। और इसके साथ साथ two frontline warships of Indian Navy have been launched. इन दोनों फ्रंटलाइन वारशिप्स की लॉन्चिंग की गई है। इनका नाम यदि मैं आपको बताऊं तो ये है आईएनएस उदयगिरी और आईएनएस सूरत। मझगांव डॉकयार्ड जो है उसके द्वारा इनका निर्माण किया गया था और वहाँ पर इनका उद्घाटन किया गया है। तो ये आईएनएस उदयगिरी और आईएनएस सूरत जो है ये महत्वपूर्ण वॉरशिप्स के तौर पर काम करेंगे। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धि भारतीय नौसेना के द्वारा अर्जित की गई है। यदि हम इस पूरे विषय में ये समझने की कोशिश करें कि Indian navy के द्वारा जिस हिसाब से इक्विपमेंट के लेवल पर या फिर हथियारों के लेवल पर अचीवमेंट हासिल किए जा रहे हैं, उसके क्या कुछ मायने निकल कर सामने आते हैं, तो इंडिया के नेवल सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में इसका महत्वपूर्ण रोल दिखता है।
बड़ी बात यहाँ पर यह समझिए कि यदि हम भारत के तटीय क्षेत्र को देखें तो इसका जो तटीय इलाका है लॉन्ग कोस्ट लाइन को इंडिकेट करता है। लॉन्ग कोस्ट लाइन कहने का मतलब कि लगभग पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर जो है वो भारतीय तटरेखा है और इस लिहाज से भारतीय तट सीमा की सुरक्षा Indian Navy के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। यहाँ पर सिक्योरिटी थ्रेट जैसी स्थितियाँ जब निश्चित तौर पर दिखती हैं। आपको शायद ध्यान में हो कि 2008 में समुद्र के रास्ते ही आतंकी आए थे और उन्होंने हमला किया था मुंबई में, है ना। तो यहाँ पर सिक्योरिटी थ्रेट जैसी स्थितियाँ भी इसे भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। और साथ ही स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो भारत की नौसेना के द्वारा जो भी गतिविधियाँ अपनाई जाती हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं, क्योंकि भारत का जो तट है या फिर भारत की जो समुद्री सीमा है या फिर भारत का जो संबंध है विभिन्न देशों के साथ समुद्री रास्ते से, वो बहुत ही रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इंडियन ओशन रीजन में दो तीन ऐसे देश हैं जिनके साथ में भारत का अक्सर हाँ एक तनाव वाली स्थिति देखने को मिलती है। उनमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो देश है वो है चाइना, जो कि साउथ चाइना सी के माध्यम से प्रशांत महासागर या फिर कहें कि बंगाल की खाड़ी से होते हुए हिंद महासागर में अपनी पैठ बनाने की कोशिश करता है। और ऐसे में भारत के द्वारा इस पार्टिकुलर रीजन में, हिंद महासागरीय रीजन में अपनी सुरक्षा की व्यवस्था करना निश्चित तौर पर महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसके अलावा केवल स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू ही नहीं बल्कि ट्रेड रिलेशन के ख्याल से भी इस क्षेत्र में भारत को बेहतर करने की आवश्यकता जान पड़ती है। और इन सभी के मद्देनज़र Indian Navy के द्वारा जो ये अचीवमेंट्स अर्जित किए जा रहे हैं, इनका अपने आप में महत्व सामने दिख जाता है। तो कुल मिलाकर आज की चर्चा में हमने इन सभी चीज़ों पर जिक्र किया कि कैसे Indian Navy के द्वारा दिन प्रतिदिन नए अचीवमेंट्स हासिल किए जा रहे हैं और उन नए अचीवमेंट्स के आधार पर भारत जो है अपनी समुद्री सुरक्षा को और कितना बेहतर बनाने की ओर आगे बढ़ रहा है। और इस समुद्री सुरक्षा का जो संबंध है, ये संबंध अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी है और साथ ही आर्थिक स्तर पर जो रिलेशंस हैं अन्य देशों के साथ, उस लिहाज से भी इसका महत्व दिखता है। तो आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक इन डेप्थ में किसी और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए। धन्यवाद।